हेलो किसान भाइयों, कैसे हो आप भी? मैं आज बाजरा साफ कर रहा हूँ। कल किसी भाई का कमेंट 2-3 का आया था और 1-2 का कॉल आया था कि बाजरा का मशीन उड़ा ज़्यादा रही है, उस थोड़ी सेटिंग के बारे में जानकारी दो, इसके लिए मैंने वीडियो बनाया है। तो मैं अभी बाजरा साफ कर रहा हूँ, थोड़ा 5-10 सेकंड का आपको मैं वीडियो क्लिप भी दिखा देता हूँ। बाद में बाजरे की सेटिंग के बारे में पूरी पूरी जानकारी बताऊँगा। बाजरा एक तो आप कौन सा बाजरा साफ कर रहे हो, हाइब्रिड बाजरा साफ कर रहे हो या देसी बाजरा? देसी बाजरा में हाइब्रिड बाजरा में थोड़ा सा सेटिंग में अंतर है। तो अगली बार आप कॉल करो या कमेंट करो तो ये बता देना देसी बाजरा की सेटिंग के बारे में बताए या हाइब्रिड बाजरे के बारे में सेटिंग, क्योंकि हाइब्रिड बाजरा और देसी बाजरा गटर में जो अपना कटर लगाते उसमें थोड़ा ही हल्का चेंज रहता है और थोड़ा बहुत जाली में भी चेंज रहता है। इसी वजह से आप मेरे को अगली बार कमेंट करके बताना कौन से हाइब्रिड बाजरा में आप गटर 74 ताड़ी, 72 73 ताड़ी का यूज़ कर सकते हो। अगर उसी में अगर आपका बिट ज़्यादा आ रहा है तो आप 75 से 77 ताड़ी, 78 ताड़ी तक कटर भी यूज़ कर सकते हो। इससे ज़्यादा ताड़ी का नहीं, माना 72 ताड़ी का, 72 नहीं 75 का होगा चलेगा, 78 का होगा तो भी चलेगा। इससे ज़्यादा ताड़ी का कटर मत यूज़ करो, निकलेगा नहीं। मेरे ख्याल से 75, 77, 78 या 72 के आसपास कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। अगर आपका ट्रैक्टर दब रहा है और तो आप 72 73 ताड़ी का यूज़ करें। अगर ट्रैक्टर खुला चल रहा है तो 75 77 जो भी आपके पास कटर हो यूज़ करें। कटर की बात हो गई, अभी बता रहा हूँ मैं जाले के ऊपर वाले आप जाले 10 नंबर 9.5 नंबर हो, दोनों 9 नंबर तीनों में कोई भी एक यूज़ कर लो। और बड़ा वाला 2 नंबर का जाली वो आप 5 नंबर का यूज़ करें। अगर आपका देसी बाजरा है तो देसी में आप 4.5 का यूज़ कर सकते हो, हाइब्रिड बाजरा है तो 5 का। और छोटा वाला जाली आप देसी बाजरा 4.5 नंबर का यूज़ करिए और हाइब्रिड बाजरा है तो 5 नंबर का, और ज़्यादा बाजरा निकला 5.5 नंबर का भी जाली यूज़ कर सकते हो। और पंखों की साइज़ बताऊँ तो पंखा के हवा स्पीड आप कम कम कर देना और मशीन को सिंगल चपट में चलाना है। और अपने जाली वाले ये भी 1 नंबर पे चलेगी और मशीन सिंगल मशीन हाई स्पीड चलेगी और पंखों की RPM slow चलेगी, हवा अपना स्लो में रहेगा। और पंखों की साइज लगभग आप 4 इंच के आसपास दोनों पंखों की साइज कर देना, 4 से 4.5 इंच होगा तो भी चलेगा, या बीच वाला 4.5 इंच कर देना, पीछे वाला 4 इंच कर देना। और आगे वाला फैन आप बंद रख, आगे वाला पंखा फैन है हवा वो उसको बंद रखना। और बाजरा एकदम क्लियर साफ होगा मेरा गारंटी के साथ, और उड़ेगा भी नहीं। हाँ, कई कई भाइयों का कॉल आया कि जाल चौक कर लेते, गटर आधा फड़के बंद कर दो। बंद फड़कों में आपका मशीन नहीं चलेगा, क्योंकि ट्रैक्टर दबेगा, आधा आधा गटर चौक हो जाएगा तो बाद में बाहर निकलने की जगह नहीं रहेगी, इसी वजह से ट्रैक्टर चौक दबेगा बहुत। आप कभी भी चलाओ तो अपना चौक करके मत चलाओ, ये फड़का वगैरह बंद करके मत चलाओ, खुले में चलाओ। अगर हो सकता है आपका ट्रैक्टर एकदम आसानी से चले तो गटर को आधा इंची दूरी बना दो पत्तियों में, पहले है उससे ज़्यादा, लेकिन चौक करके मत चलाओ।